नमस्कार दोस्तों मैं वी चत्रवेदी पात फांडर एजुकेशन यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब करता हूँ जैसा कि आज के समाचार पत्रों में सबसे प्रमुख निकल क्यार के यह वह इस पर करा है इलाहबाद मिश्विटालेवा कालेजों में सव से अधिक संक्रवित मिले 21 अपरेल तक अवकास कर दिया गया है जैसा कि लिखा है विश्विद्याले के चीफ प्राक्टर डीन सीडी सी पॉजिटिव जगततारन की प्रचारिया समेद महाविद्यालों के कई सिक्षक भी संक्रवित कोरोना के संक्रवाण ने छीन ली कई की जिन्दगी कई चपेट में मुक्त विश्विद्याले में भी 17 अपरेल तक रहेगा अवकास इस तरह से आप देखेंगे की कोरोना का संक्रवित काफी घरनता चला जा रहा है और विश्विद्याले भी इससे परिशान हो गया सो से संक्रवित हो गया है अगरी सुचना पिश्विद्याले से ही है दिया है 30 अपरेल 2021 को आयूदित की जाएंगी कुछ परिक्षाएं जिनका की दिया गया है इन्वर्सिटी के सेकेंडरी येर और मुक्ष परिक्षा पीजी ला और प्रोफेस्नल कोर्सेज की जो परिक्षाए है अपरेल महीने के अंत्व यानि 30 तारिक से आयूजित होनी थी इसकी जो बिश्तरित जानकारी है यानि टाइम टेबल है वह इलाहाबाद बिश्विद्याले की जो साइट है उस पर उपलब्द है आप देख लीजे ला से संबंधित पीजी वगारा से संबंधित जो परि बरतर नहीं किया गया है उसकी परिछाए में यतावत रखी गई है अगली बातपूर अपडेट निकल क्या रहे है लोग से वायोग से यूपी असी अब एसी अफ और एफो के रिजल्ट जारी उत्तर प्रदेश लोग से वायोग ने अब एसी अफ और आइसो के रिजल्ट की बारी की तैयारी कर रहा है और एफो के बारह पदों पर भरती के लिए पूरी हो चुकी है इंटरव्यू प्रक्रिया यानि जल्द ही इसका भी रिजल्ट आ जाएगा और आप देखेंगे कि जैसा कारी प्रदेश लोग से वायोग की वास जल्द ही इसको रिजल्ट इसक बादों के सापेज 260 अभ्यारती ससर्थ सफल हुए थे चैनेत अभ्यारतों के आवेदन पत्र पर समझ सची कभलेखों का सत्यापन 22 से 24 अपरेल तक किया जाएगा मंगलवार को सत्यापन का पूर्ण कारी प्रम जारी कर दिया गया है तो जो भी अभ्यारती लोग सेवा आय परिक्षा रद 12 की टली आप सभी जानते हैं कि कल सीब्यसी बोर्ड ने 12 की परिक्षा की जो तारीक है उसे टालते हुए और दसवी की जो परिक्षा है उसको रद कर दिया अब एक जून को समिक्षा के बाद तैं होगी विद्यार्थियों को 15 दिन का मिलेगा समय तो इस त जबकि जो दसवी की बोर्ड परिक्षाएं हैं वो निरस्त की जा चुकी हैं अब इन सारे अभ्यार्थियों को प्रमोट कर दिया जाएगा और इनकी परिक्षाएं नहीं होगी हलाकि इसमें यह भी बात कही गई कि अगर कोई अभ्यार्थी चुक है तो आप परिक्षा वेकाबू हो रहे कोरोना संक्वन के मद्दे दस्वी की परिच्छा रदगी और बारवी की परिक्षा का पर फैसला एक जोन के बाद होगा लेकिन कोरोना के कारण परिच्छाओं के सेडियों में बद्लाव करने वाला सी बिच्षी पहला बोर्ड नहीं है कई राज जोनी बोर्ड की छात्रों को राद देते हुए ऐसे पसले दिये हैं जिसमें मद्र परदेश चातीजगर पंजाब महराज टमिल नांडु जैसे राज भी सामिले तो आप देखेंगे कि अकेला सीब्यसी बोर्ड नहीं लगभग हमारे देश के बहुत से राज हैं जो की इससे देश का सबसे बड़ा सैच्रिक बोर्ड है यूपी बोर्ड की परिक्षा में 56 से 57 लाख अभ्यारती परिक्षा देते हैं 24 अपरेल से प्रस्ताविद बोर्ड परिक्षाओं को पंचाय चुना के मद्र नजर अस्थगित कर दिया गया आठ मई से कराने का निर्णे लिया ग यानि 8 मई से अब यहां संसाय लग रहा है कि यह परिक्षाओं सुरू हो पाएंगी क्योंकि कोरोना संकर गहनाता चला जा रहा है वहीं जो दिने शर्माजी हैं उनकी बात देखें जो उक मखवंतरी हैं विगलते हालत को देखते हूँ यूपी बोर्ड की जो स्कूल की परिच्छा रत किये जाने के बाद इंटर की परिच्छाएं सगित किये जाने के बाद अब यूपी बोर्ड की परिच्छाओं को देडर लेना है विद्यार्थियों की निगाहें लगी है उप मुखमतरी डाक्टर दिनेश सर्मा ने कहा कि कोरोना के ऐसे हालत में यूपी अब्डेट निगल क्या रही है यूपी मेट्रों की लखनओ कानपूर वागरा के लिए 222 पर पर होने वाली भरती दिखित परिक्षा 17 अपरेल को आयजुद होनी थी जो कि अपनी निर्धारित समय पर आयजुद होगी कुरा संक्मन को देखते है यूपी मेट्रों सभी अ 60,000 के करीब है इस करण छोटी संक्या होने की वज़ा से यह परिक्षा आयुदित की जा रही है या था समय अगली महत्पूर अपडेट निकल क्या रही है साथ दिन में 10 लाख मरीज 24 घंटे में हजारों की गई जान को रोना की तूसरी लहर सरवादिक एक लाख 84,339 संक्यमित मिले हैं और आप देखेंगे की साथ दिन में लगभग 10 लाख मरीज हो गए हैं तो इस तरह से संक्यमित बहुत तेजी से फैल रहा है और साथ इसाथ सावधाम रहने की जरूरत है आप सभी व्यक्तियों से आप सभी मित्रों से यह हन्रोध है कि पूर्ण रूपेंड हमारे देश या पूरे विश्व से समापन न हो जाए आवस्चक चीजों की खरिदारिया वगएरा करने में पूर्ण सावधानी रखें जैसा कि आप जानते हैं कल की ब्रकिंग लियूज में था भी कि जो दोनों हमारे मुख मंतरी हैं चाहे वो अकले भी वैक्सिनेशन कराया था तो वैक्सिनेशन के बाद भी यह कंडिशन आई है तो आप समझ सकते हैं कि आपको सावधार रहने की जरूरत है अगली महतपूर अपडेट निकल क्या रही है लगनों विश्विद्याले यूजी पीजी और प्रवेश के लिए आवेदन तीन म अधकुल मिलाकर कि यूजी पीजी और प्रवेश तीन माई से सुरू कर दिया है किसने लखनों विश्व बिद्याले ने तो जो भी अभ्यार्थी इसमें प्रवेश लेना चाहते हैं वो तीन माई से प्रवेश में हिस्सेदारी ले सकते हैं हलाकि डेट बढ़ाई गई है ये डेट 15 अपरेश से ही थी तो इस अनाते डेट बढ़ी है क्योंकि कोरोना आदी परिशान किया है जिसकी वज़ा से अभ्यार्थी प्रॉपर वेशे फार्म फिलिंग नहीं कर पा रहे थे अगली जो महतपूर अपडेट निकल क्यारी है पंचाय चुनाओ पहले चरण के अठारा जेलों मादान होगा मादान की दिन सुबा साथ से छे बजे तक 51174 मादान केंदरों पर जो मादान होगा वहोगा इनी सारी सुचनाओं के साथ बित्रों आपको सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवार सुचनाने के लिए एक बार पूना से रिक्वेस्ट हमारे चैनल को लाइक करें सेर करें सस्क्राइब करें और तथा देला जिकन भी तब आले जैसे सिक्षा जगर्वंदी सब भी जो मातपूर सुचनाओं आपको प्राप्त हो सकें सुचना सुने के लिए एक बार फिर से धर्वार